Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CTS ADMISSION के लिए। यदि आपको CTS कॉलेज चूज करने में, इंस्टीट्यूट चूज करने में परेशानी हो रही है, बहुत से लोगों को कि फार्म खुलकर आ जा रहा है और इंस्टीट्यूट सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो में हम दिखाऊंगा इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कैसे करना है। और यह इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करने की आज ही लास्ट तारीख है, यानी कि 28 जनवरी 2021 आपका लास्ट डेट है इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करने का। ठीक है, तो आइए सबसे पहले आपको नीचे आ जाना है, आपको OFFICIAL WEBSITE NIMIONLINEADMISSION.IN पर आ जाना है, जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये मिल जाएगा। और आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा CTS ADMISSION 2020 link. CTS counselling process is starting from 27/1/2021, click view to schedule. तो आपको इस पर क्लिक करना है। शेड्यूल आप देख लीजिएगा, आज लास्ट डेट है इसकी कॉलेज चूज करने का। तो इसमें हम प्रोसेस बताने वाले कैसे चूज करेंगे। तो सबसे पहले आपके पास कुछ ऐसे आएगा, आपको क्या करना है कि रजिस्टर्ड कैंडिडेट लॉगिन यहाँ से कर सकते हैं। इसको हम डेस्कटॉप मोड में कर ले रहा हूँ क्योंकि ये मोबाइल मोड में है, इसको डेस्कटॉप मोड में कर लूँगा तो यह हमारा खुलकर कुछ इस प्रकार आ जाएगा। अब आपको करना क्या होगा कि रजिस्ट्रेशन लॉगिन पे क्लिक करना होगा, रजिस्टर्ड कैंडिडेट लॉगिन पर, और आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर ध्यान दीजिए, आप अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालिएगा और आपका जो पासवर्ड होगा यहाँ डालिएगा और आपके पास जो कैप्चा होगा उसको यहाँ डालिएगा। चलिए हम इसको लॉगिन कर ले रहे हैं। देखिए मैंने कैप्चा कोड डालने के बाद लॉगिन कर लिया मैं। देखिए ये लॉगिन हो चुका है। लॉगिन हो लॉगिन होने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कुछ इस प्रकार सिंबल आपके सामने आएगा। तो यहाँ पे आपको ऊपर ही लिख रहा होगा round first choice selection status check, इस पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक, क्लिक करके आपको नेक्स्ट स्टेप पे चले जाना है। देखिए नेक्स्ट स्टेप पे आने के बाद आपको यहाँ ध्यान देना है कि आप यहाँ पे 10वीं सिलेक्शन बात कर रहे हैं या अप्लाई 12 क्वालिफिकेशन कोर्स। तो आप अप्लाई 12 क्वालिफिकेशन कोर्स करेंगे तो आप 10 अगर 12वीं के बाद अगर एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो ये करेंगे, वरना आप 10 के बाद apply for 12th qualification course choice पे क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आप, तो कुछ इस प्रकार आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, तो जिसमें आपको इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना होगा। इसमें इंस्टीट्यूट आप लगभग लगभग 25 इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर सकते हैं। और यदि आपके पास 25, देखिए 25 इंस्टीट्यूट आईटीआई के सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आईटीआई के सेलेक्ट करने पे आपको ध्यान देना होगा कि फर्स्ट चॉइस वही रखिएगा जहाँ पे आपको एडमिशन लेना होगा। जैसे एनएसटीआई हावड़ा कलकत्ता में लेना है तो फर्स्ट चॉइस उसको रखिएगा, फिर कानपुर रखिएगा। तो इसके बाद आपको फाइनली आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉलेज चूज करने के बाद नीचे आएंगे, नीचे आएंगे, आइए चलिए दिखाता हूँ।
Apply for tenth qualification select करने के बाद आपको 25 यहाँ पे आईटीआई देना है। 25 नहीं तो मिनिमम आप 2-3 भी दे सकते हैं, आपके ऊपर है कहाँ कहाँ कॉलेज लेना है, दूर है तो आप एक ही जगह लेकर छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पच्चीसों सेलेक्ट करने के बाद ये देखिए, ये टेंथ क्वालिफिकेशन वालों के लिए है, जियो इन्फॉर्मेशन सिर्फ हैदराबाद में है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे पच्चीसों कॉलेज, पच्चीस आईटीआई कॉलेज चूज करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड डालना होगा और कैप्चा कोड डालने के बाद फाइनलाइज एंड सबमिट चॉइस कर देना होगा। तो आपका यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टीट्यूट सेलेक्ट हो जाएगा और आपको वेट करना होगा, कल आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। मेरिट लिस्ट में यदि आपका इंस्टीट्यूट नाम और ट्रेड दिखा रहा है तो आप इंस्टीट्यूट जहाँ पे आपको वो इंस्टीट्यूट अलॉट हुआ है उस इंस्टीट्यूट में आपको पहुँचना होगा डॉक्यूमेंट लेकर। डॉक्यूमेंट लेकर आपको पहुंचना होगा वहां पे फाइनल एडमिशन लेने के लिए। देखिए एडमिशन की जो फीस है काफ़ी कम है। चलिए मैं एडमिशन फीस अगले वीडियो में मैं बता दूंगा कि एडमिशन फीस कितना लगेगा, बहुत ही कम है दोस्तों। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। मैं आपको कल सुबह में इंस्टीट्यूट की फ़ीस बता दूंगा, फीस डिटेल कितनी ले जाना है वहाँ पे और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाना है अगले वीडियो में मैं बता दूंगा। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। Thanks for watching this video guys.